सो हेलो फ्रेंड्स, इस होली आप सभी के लिए मैंने लाया है आलू के लच्छे से बना चिवड़ा, जो कि होने वाला है एकदम ही क्रिस्पी और कुरकुरा। और मैं आप सभी के साथ दो फ्लेवर शेयर करूंगी, एक एकदम ही मसालेदार होगा और एक एकदम प्लेन होगा। और ये आलू के चिवड़े को आप दो महीने तक के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं और ये आप ज़रा भी ख़राब नहीं होगा। और मैं आपको एकदम पास से दिखाती हूँ, एकदम ही लच्छेदार हमारा चिवड़ा बन करके तैयार हो चुका है। तो एकदम लच्छेदार आलू के चिवड़ा बनाने के लिए वीडियो हमारा पूरा एंड तक वॉच कीजिए। So hello friends, welcome back to my channel. आप सभी का मेरे चैनल Vidspot Kitchen में फिर से एक बार स्वागत है। तो आलू के लच्छेदार चिवड़ा बनाने के लिए हम यहाँ पे सबसे पहले ले लेंगे यहाँ पे पाँच बड़े साइज़ का आलू, जो कि लगभग है आधा kg जितना। यहाँ पे आप कोई भी आलू का इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पे हमने जो आलू लिया है ये पुराना वाला आलू है। ये वाला आलू लेने से हमारा जो लच्छे है अच्छे से बनेंगे, क्रिस्पी बनेंगे। आप देख सकते हैं सिर्फ हाथों की मदद से छीलने से ही अच्छे से छिल जाता है। तो ये आलू का इस्तेमाल करके ही हमारा आलू का लच्छा चिवड़ा एकदम ही टेस्टी बनेगा। तो ये वाला आलू ही ज़रूर लीजिए। तो अब हम यहाँ पे आलू को अच्छे से छील लेंगे। अच्छे से हम आलू को पील कर लेंगे, इसका थोड़ा भी छिलका हमें नहीं रखना है, हमें इसे अच्छे से छील लेना है। और दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और बाजू में एक बेल नोटिफिकेशन भी होगा, उसे भी ज़रूर दबा दीजिए, ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस आप तक डेली देखने को मिले सबसे पहले। और इसे हम छील के अच्छे से पानी के अंदर डाल देंगे ताकि ये ज़रा भी काला ना हो। तो इसे हम अच्छे से पानी के अंदर डाल देंगे और बाकी के आलू को भी हम अच्छे से छील लेंगे। तो यहाँ पे हमने दूसरा आलू ले लिया है। इसी तरह हमें आलू को अच्छे से छील लेना है। अगर इसके अंदर छिलका रह जाएगा तो हमारा जो आलू के लच्छे हैं अच्छे नहीं बनेंगे, तो हमें इसे अच्छे से क्लीन कर लेना है। तो हम सब आलू को अच्छे से छील चुके हैं और डाल देंगे पानी के अंदर और अच्छे से इसे रगड़ रगड़ के वॉश कर लेंगे दो से तीन बार। तो अब आप देख सकते हैं हमारा आलू एकदम ही क्लीन हो चुका है। अब हम यहाँ पे इसे ग्रेट करना दिखाते हैं। तो यहाँ पे हमने ले लिया है सबसे बड़ा वाला ग्रेटर। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें बड़ा ग्रेटर का इस्तेमाल करना है। यहाँ पे छोटे वाले ग्रेटर से ग्रेट नहीं करेंगे, हमें बड़े लच्छे निकालना है। तो हम सबसे बड़े वाले ग्रेटर से इसे ग्रेट करेंगे और अच्छे से इसके लच्छे निकाल लेंगे। एकदम लच्छेदार आलू निकालना है हमें, तो हम अच्छे से इसे ग्रेट कर लेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं कितना अच्छे से हमारा जो आलू है ग्रेट हो चुका है, एकदम लंबा लंबा। तो इसे हम तुरंत ही पानी के अंदर डाल देंगे, हमें इसे ज़रा भी बाहर नहीं रखना है, वरना हमारा आलू जो है वो काला पड़ जाएगा। और अब मैं आपको दूसरा प्रोसेस बताती हूँ। अगर आपके पास ऐसा ग्रेटर ना हो तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, जैसे हम चिप्स निकालते हैं वैसे हम इसे अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। और फिर अच्छे से ग्रेट हो जाने के बाद हम फोर से फाइव पीसेस को साथ में रख देंगे और अच्छे से इसे चाकू के मदद से काट देंगे पतला पतला, तो भी आपका एकदम लच्छा आलू बन करके तैयार हो जाएगा। तो ये प्रोसेस से भी आप बना सकते हैं अगर आपके पास अच्छा वाला ग्रेटर ना हो, बड़ा वाला। सो फ्रेंड्स, आप सभी के साथ मैंने दो लच्छे का रेसिपी शेयर किया है, तो आपको जैसा पसंद आए आप वैसे लच्छे निकाल सकते हैं।
तो अब हम यहाँ पे इसे अच्छे से वॉश करना है। हमें इसे चार से पाँच बार वॉश करना है ताकि ये इसका जो स्टार्च है वो निकल जाए। ध्यान रखिए फ्रेंड्स, आलू के लच्छा चिवड़ा बनाने के टाइम हमें इसे बहुत बार वॉश करना पड़ता है, तभी हमारा जो लच्छा है एकदम क्रिस्पी बनता है, वरना ये टूट जाएगा। तो इसे हमें अच्छे से वॉश कर लेना है। तो हम इसे अच्छे से इसका पानी निकाल के दूसरे बड़े कंटेनर में डाल देंगे और इसके ऊपर फिर से हम पानी डाल के इसे अच्छे से रगड़ रगड़ के वॉश करेंगे। आलू के लच्छे बनाने के लिए इसे वॉश करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तभी आपका जो लच्छा है क्रिस्पी बनेगा, वरना ये अच्छा नहीं बनेगा। तो इसे हम हाथों की मदद से अच्छे से रगड़ लिया है। तो इसी तरह हमें वापस से इसे निकाल लेना है एक दूसरे से बाउल में और यही प्रोसेस को आपको चार से पाँच बार करना है। जितना आप वॉश करेंगे उतना ही आपका लच्छा अच्छा बनेगा। तो अब हमने यहाँ पे इसे वॉश कर लिया है चार से पाँच बार। आप देख सकते हैं कितना क्लीन हो चुका है हमारा आलू के लच्छे। तो अब हम यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ करेंगे, यहाँ पे हमें डालना है गर्म पानी। ये एकदम ही गर्म पानी डालना है हमें इसके अंदर ताकि जो लच्छे हमारा वो काला नहीं पड़ेगा। इस टिप को आप ज़रूर फॉलो कीजिए, तभी आपका लच्छे एकदम ही टेस्टी और कुरकुरे बनेंगे और ये टूटेंगे नहीं। तो इसे हमें डिप करके रख देना है दो मिनट के लिए ताकि ये अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। दो मिनट से ज़्यादा हमें नहीं रखना है, वरना जो है ये पक जाएगा। इसे हमें पकाना नहीं है, सिर्फ दो मिनट के लिए हमें इसे अंदर छोड़ देना है। तो अब आप देख सकते हैं दो मिनट हो चुके हैं, हमारे आलू के लच्छे इसके अंदर अच्छे से एब्जॉर्ब हो चुका है। अब हम इसके छान लेंगे और इसको हम यहाँ पे डाल देंगे एक टावल के ऊपर। यहाँ पे हम कोई भी एक टावल ले लेंगे, क्लीन होना चाहिए हमारा टावल, और उसके ऊपर रख देंगे हम सारे आलू के लच्छे को और अच्छे से इसे हमें टैप करना है। हमें डायरेक्टली ही इसे ऑयल में फ्राई नहीं करना है, वरना ये और एकदम क्रिस्पी नहीं बनेगा। तो इसे हम अच्छे से पहले इसका पानी निकाल लेंगे। हमें इसे अच्छे से टैप करते करते हमें इसका पानी निकाल लेना है, जैसे कि आप देख सकते हैं वीडियो के अंदर। हमें इसे टावल के ऊपर रखना है और अच्छे से इसका सारा वाटर निकाल देना है। एक से दो मिनट तक हम ऐसे ही करेंगे। तो इसे हम अच्छे से इसका पानी निकाल लेंगे और अब हमने इसका सारा पानी निकाल लिया है और यहाँ पे हमने ऑयल भी गर्म कर लिया है एक कढ़ाई के ऊपर। और अब हम यहाँ पे हाई फ्लेम में रख के ही सारे हमारे लच्छे को डाल देंगे। हम इसे दो बैच में फ्राई करेंगे, एक बार में ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे। एक बार में फ्राई करने से ये चिपक जाएगा और टूटने लगेगा। तो अब आप देख सकते हैं हम इसे हिलाएंगे नहीं और ये ऊपर ही आने लगेगा अपने आप, जैसे कि आप देख सकते हैं साइड साइड में हमारे आलू के लच्छे अच्छे से ऊपर आने लगे हैं। तो इसी तरह हमें अच्छे से इसे फ्राई कर लेना है और दो से तीन मिनट बाद आप देखेंगे कि ये अच्छे से लच्छे हमारे जो है वो गोल्डन होने लगे हैं। तो अब हम इसे चम्मच की मदद से अच्छे से हिलाएंगे और अच्छे से हमें इसे निकाल लेंगे। ज़्यादा इससे और ज़्यादा फ्राई नहीं करना है वरना ये जल सकता है। हल्का जब हमारा जो येलो आ जाएगा कलर तब हम इसे निकाल देंगे एक छन्नी की मदद से। और इसी तरह हम बाकी के भी लच्छे बना करके तैयार कर लेंगे। तो अब बचे कुछ सारे आलू के लच्छे हम डाल देंगे और इसी तरह हमें इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो अब हमारा आलू के लच्छे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब उसी ऑयल में हम डाल देंगे यहाँ पे शेंगदाना और इसको भी हमें अच्छे से भून लेना है। हम इसे कंटिन्यू चलाते जाएंगे वरना यह जल जाएगा।
शेंगदाना डालने से हमारा जो चिवड़ा है और भी टेस्टी बनता है। अगर आप ना चाहो तो आप नहीं भी डाल सकते हैं, लेकिन इसे ज़रूर डाल के देखिए, आपका चिवड़ा एकदम ही टेस्टी बन करके तैयार हो जाएगा। तो इसे भी हमें दो से तीन मिनट ही भूनना है, उससे ज़्यादा नहीं भूनेंगे। तो दो से तीन मिनट बाद आप देख सकते हैं इसका अच्छा सा कलर आ चुका है। तो हमारा शेंगदाना अच्छे से भून चुका है। इसे हम निकाल लेंगे वापस एक प्लेट के अंदर। ये चिवड़ा आप एक बार बना करके देखिए, आपको ये चिवड़ा की रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी दोस्तों। ये बनाना बहुत ज़्यादा आसान है और खाने में एकदम ही टेस्टी लगता है। और मैं आपको मसाला चिवड़ा की रेसिपी भी बताऊंगी, तो आप पूरा वीडियो एंड तक वॉच कीजिए। अब हमने शेंगदाना को निकाल लिया है, इसके अंदर डाल देंगे हम कड़ी पत्ते दस से पंद्रह। कड़ी पत्ता डालने से भी हमारा चिवड़ा एकदम ही टेस्टी बनता है, इसका फ्लेवर हमारे चिवड़ा को और इन्हेंस कर देता है। तो कड़ी पत्ता भी ज़रूर डालिए। और ये करी लीव को हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बीस से तीस सेकेंड के लिए हमें इसे फ्राई कर लेना है और इसे भी हम निकाल देंगे। तो अब आप देख सकते हैं हमारा चिवड़ा एकदम रेडी हो चुका है। तो हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं और इसके ऊपर डाल देंगे हम स्वाद के अनुसार नमक। हमने यहाँ पे आधा चम्मच नॉर्मल नमक का इस्तेमाल किया है। आप अगर उपवास के लिए बना रहे हैं तो आप शेंगदाना नमक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर यहाँ पे डालेंगे हम लाल मिर्ची पाउडर। यहाँ पे ये कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर है। यहाँ पर डालेंगे हम भुना हुआ जीरा पाउडर, इससे तो हमारा चिवड़ा एकदम ही टेस्टी बन जाएगा। और फिर यहाँ पर डालेंगे एकदम ही चटपटा बनाने के लिए हम यहाँ पे डालेंगे आधा चम्मच चाट मसाला। यहाँ पे आप आमचूर पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और सारे चीज़ों को हमें चम्मच की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये मसाले डालने से हमारा जो चिवड़ा है एकदम ही मसालेदार और चटपटा बन जाएगा। और आपको अगर नॉर्मल वाला बनाना है तो उसमें सिर्फ हम नमक डाल देंगे तो ही हमारा नॉर्मल चिवड़ा बन करके तैयार हो जाएगा। तो इसे हम अभी अच्छे से टॉस कर लेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं इसे टॉस करने से इसका सारा मसाला जो है अच्छे से मिक्स हो जा रहा है। तो इसी तरह हम टॉस कर लेंगे तो एकदम ही हमारा चटपटा चिवड़ा बन करके तैयार हो गया है। अब इसके ऊपर हम डालेंगे शेंगदाना जो हमने भून करके रखा था। सारे शेंगदाना को हम इसके अंदर डाल देंगे और ऊपर से डाल देंगे हम कड़ी पत्ते और इसको भी हम अच्छे से टॉस कर लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए दोस्तों, हमारा एकदम ही होली स्पेशल चटपटा मसालेदार चिवड़ा बना करके हमने तैयार कर लिया है। मात्र पंद्रह से बीस मिनट में ही आप ये वाला चिवड़ा बना करके तैयार कर सकते हैं और इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं। बस इस चीज़ का ध्यान रखिए कि हमें इसे एकदम एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रखना है। तो इसे बनाइए और एंजॉय कीजिए। सो दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको हमारी ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई हो और अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आया होगा तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए फ्रेंड्स। और कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको ये चिवड़ा की रेसिपी कैसी लगी और आप कौन से कंट्री या कौन से स्टेट से देख रहे हो, वो भी मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। मुझे आपके कमेंट्स रीड करने के लिए बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। सो दोस्तों, हम फिर मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। And thank you for watching and stay connected and bye bye.